सो, दोस्तों आज करेंगे comparison between second base and the top end line, यानी कि ZXi plus versus VXi के बीच में प्राइसिंग डिफरेंस कितना क्या है, फीचर डिफरेंस क्या है क्या आपको मिल जाते हैं दोनों गाड़ियों के बीच में, सारी चीज़ आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं दोनों गाड़ियों के डिफरेंस के बारे में, second base and the top end variant. तो फर्स्ट यहाँ पे आपको बता दूं भाई कलर के बारे में, क्योंकि कलर आपको थोड़ी सी यहाँ पे डिफर करती है, यानी कि अगर लेते तो इसका वी एक्स आई वेरिएंट तो ये आपको मिलेगी ओनली आपको मिलेगी मोनोटोन के साथ, यानी कि छः मोनोटोन के साथ आपको मिल जाएगी वी एक्स आई जो वेरिएंट है। अगर देखा जाए तो भाई जेड एक्स आई प्लस जो है ये आपको मिलेगी चार मोनोटोन एंड तीन डुअल टोन के साथ, तो यहाँ पे एक फ़र्क आपको दिख जाएगी। और बाकी अगर फीचर्स की बात करें दिखती है, यानी कि इसका एक्सटीरियर पार्ट ये देखो, this the ZXi plus, आपको मिलेगी यहाँ पे एलईडी की हेडलाइट प्रोजेक्टर टाइप की रखी गई है, और आपको मिलेगी यहाँ पे डीआरएल बूमरिंग शेप में स्मोकी पैटर्न, एलईडी की फॉग लाइट, सब कुछ आपको यहाँ पे ऑफर करी जा रही है। जबकि अगर देखेंगे वी एक्स आई तो यहाँ पे आपको मिलेगी प्रोजेक्टर टाइप की हेलोजन की हेडलाइट, सेम है भाई हेक्सागोनल, बट आपको मिलेगी यहाँ पे हेलोजन की हेडलाइट। डीएल की जगह आपको मिल जाती है यहाँ पे क्रोम की लाइनिंग बूमरिंग शेप में, ये देखो। बाकी आपको मिलेगी एक पार्किंग लाइट बल्ब के साथ, एंड आपको मिलेगी यहाँ पे इंडिकेटर, भाई वो तो आपको मिलने वाली है हेलोजन बेस में, वहाँ पे भी सेम चीज़ है। एंड फॉग लाइट आपको यहाँ पे यानी कि वी एक्स आई में ऑफर नहीं करी जाती है, जैसे कि देख पा रहे हो। तो ये हो गया भाई फ्रंट का डिफरेंस। साइड की बात करें तो भाई साइड में आपको मिलेगा डिफरेंस जो है वो है ऑल ऑफ व्हील के ऊपर, यानी कि जेड एक्स आई प्लस में दी जा रही है यहाँ पे डुअल टोन की ऑलो है, राइट। एंड आपको मिलेगा one eighty five by sixty five and पंद्रह इंच की यहाँ पे ऑलोय डुअल टोन वाले, जबकि वी एक्स आई में आपको दी जा रही है यहाँ पे फोर्टीन इंच की स्टील रिम आपको मिलेगी यहाँ पे व्हील कवर के साथ, और इसका साइज रखा गया है one sixty five by eighty, तो साइज में फ़र्क है, बाकी ऑल व्हील यहाँ पे नहीं मिलेगी आपको वी एक्स आई में। Then the third one is the, यानी the next one is the <laughs> भाई आपको मिलेगी यहाँ पे नॉर्मल डोर हैंडल, यानी कि बॉडी कलर वाली, बट जेड एक्स आई प्लस में आपको दी जा रही है रिक्वेस्ट सेंसर का बटन बोथ साइड में, यानी कि driver and co driver side में। बाकी ये दोनों चीज़ें तो आपको सेम ही मिलेगी, इसमें no change, right, no change भाई इसमें, बाकी सब कुछ सेम है। रियर की बात करूँ तो ये हो गया भाई वी एक्स आई का, I mean rear profile. Rear combination LED की टेल लाइट सेम आपको मिलेगी जेड एक्स आई प्लस में भी, सब कुछ सेम है, यानी कि रिवर्स लाइट और इंडिकेटर आपको सेम मिलेगी हेलोजन बेस में। चार आपको मिलेगी यहाँ पर रिवर्स पार्किंग सेंसर सेम वहाँ पे आपको मिल जा रही है, यानी कि जेड एक्स आई प्लस में भी। और मिसिंग क्या है वो है यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी रिवर्स पार्किंग कैमरा, एंड आपको नहीं मिलेगी यहाँ पे रियर वाइपर, राइट, डीफॉगर दी जा रही है। अगर यहाँ पे देखेंगे तो मिल जाती है रिवर्स पार्किंग कैमरा, जो एक्स्ट्रा जो फीचर है ये हो गया।
एंड आपको मिलेगी यहाँ पे रियर वाइपर। बाकी सब कुछ आपको सेम टू सेम मिलने वाला है, ठीक है। तो ये हो गया भाई एक्सटीरियर के बारे में, यानी कि क्या आपको मिलेगी डिफरेंस। अभी आते हैं गाड़ी के अंदर और ZXi plus में आपको क्या दी जा रही है, VXi plus में आपको क्या नहीं दी जा रही है, चलिए आपको दिखा दूं।
तो चलिए पहले आपको दिखा दूं ZXi plus में आपको क्या क्या मिलेगी फीचर्स वगैरह, उसके बाद चलेंगे VXi के अंदर।
भाई स्पोर्टीनेस आपको ओनली नहीं मिलेगी बाहर में, आपको मिलेगी इसके इंटीरियर साइड में भी, यानी कि इसके डैशबोर्ड के एरिया में भी। देखो तो कंप्लीट ब्लैक में जो इसका थीम रखा गया है। This one is the door panel आपको मिलेगी यहाँ पे कंप्लीट ब्लैक सेटिन कलर का यहाँ पे एक ट्रीटमेंट दी जा रही है। देन आपको मिलेगी टेक्सचर हल्की फुल्की यहाँ पे। देन आपको मिलेगी यहाँ पे soft touch, soft touch, hard plastic, power के स्विच वगैरह मिल जाते हैं यहाँ पे। ऑटो अपना फीचर मिल ड्राइवर साइड में। This one and this one is the electrically foldable O R B M, fold होगी एडजस्ट होगी, लॉक होने का यहाँ पे बटन दी जा रही है, ठीक है। बोटो होल्डर स्पेस आपको मिलेगी यहाँ पे चार स्पीकर, दो ट्विटर का जो feature, and this one is the height adjustment के लीवर, ओनली ड्राइवर साइड मिल जाती है, <laughs> वो यहाँ पे दी जा रही है। देन फैब्रिक के सीट आपको ऑफर करी जाती है बेस्ट स्विफ्ट में। आइडल स्टार्ट का स्विच, लाइट लेवलर, देन डमी यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल, स्टार्ट का स्विच। सो ये हो गया इसका की लॉक ऑन लगा और मारुति के यहाँ पे लोगो ब्लू कलर में, ठीक है। And this one is the nine inch की टच स्क्रीन एंड ग्लॉसी वाली जो है ट्रीटमेंट मिल जाती है इसके सराउंडिंग में। सो, भाई ये हो गया स्टार्ट इसका टच स्क्रीन एंड आपको मिलेगी यहाँ पे wireless Android Auto Apple CarPlay feature, Bluetooth, average range यहाँ पे शो करेगी और टाइम, म्यूजिक। सो ये हो गया इसका टच स्क्रीन। तो क्लस्टर ये रही और आपको मिलेगी वही सेमी डिजिटल क्लस्टर, यानी कि आपको मिलेगी दो डायल यहाँ पे। देन एक एम आई डी यानी कि मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले बीच में दी जा रही है, जहाँ पे average fuel economy, range, odometer, trip A, trip B, driving time, total idle stop time, motion, motion front and rear, torque power, acceleration brake वगैरह आपको यहाँ पे दिख जाएगी। लेदर रैप्ड आपको मिल जाते हैं स्टीयरिंग व्हील एंड ग्लॉसी का भी जो यूज किया गया है आपको मिले यहाँ पे क्रूज कंट्रोल का फीचर, और के सारे कंट्रोल्स मोड यहाँ पे चेंज कर सकते हो। टेलीफोन के कंट्रोल्स यहाँ पे दी जा रही है, विद वॉइस कमांड का यहाँ पे एक बटन दी जा रही है, दिस वन। लाइट के कंट्रोल्स आपको मिले यहाँ पे ऑटो हेडलैम्प का फीचर। इस गाड़ी में मिल जाती है आपको यूएसबी का पोर्ट, ये देखो, राइट, ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट, वायरलेस चार्जिंग का भी फीचर ये देखो यहाँ पे दिया जा रहा है। एंड आपको मिलेगी एसी के वेंट्स यहाँ पे, देन ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल ऐसे दी जा रही है इसके ठीक नीचे, ये देखो auto down, auto up, only driver side में फोल्ड कर सकते हो इलेक्ट्रिकली।
राइट।
तो दोस्तों ये सारी चीज़ आपको मिलेगी इसके फ्रंट रो में, यानी कि ZXi plus में। तो अभी तो अभी चले चलते हैं VXi के अंदर और जानते हैं VXi के अंदर आपको क्या क्या मिलेगी फीचर्स वगैरह उस वेरिएंट में।
सो ये होगा इसका डैशबोर्ड का एरिया, कंप्लीट ब्लैक थीम के ऊपर जो है बेस की गई इस गाड़ी को, यानी कि इसका जो डैशबोर्ड को। एंड ये होगा इसका डोर पैनल आपको मिलेगा यहाँ पे ब्लैक वाली सॉफ्ट टच, वही VXi में आपको मिलेगा soft touch, soft touch hard plastic. Power का स्विच आपको मिल जाती है यहाँ पे चारों, ऑटो ओपन का फीचर मिलेगी ड्राइवर साइड में, लॉक करना बटन, एडजस्ट वाली यहाँ पे होने वाले फॉल्ट नहीं होगी, ठीक है। लीवर आपको ऑफर नहीं करी जाएगी, ओनली आपको मिलेगी यहाँ पे रिक्लाइन का जो है फीचर, रिक्लाइन कर सकते हो।
तो अगर देखने के लिए जाए तो आपको जो फर्स्ट डिफरेंस यहाँ पे दिख जाएगी वो है इसका जो टच स्क्रीन का यूनिट है, ये आपको मिलेगी 7 इंच की, जबकि आपको मिल जाती है ZXi plus में 9 इंच की। सुजुकी कार कनेक्टेड का फीचर आपको नहीं मिलेगी VXi में, बट आपको मिलेगी वायरलेस जो है एंड्रॉइड एप्पल का फीचर वगैरह VXi में भी।
सो ये हो गया इसके एसी का कंट्रोल्स आपको मिलेगी मैनुअल वाली, राइट।
बाकी में वायरलेस चार्जिंग आपको नहीं मिलने वाली इस वेरिएंट में, आपको मिलेगी ओनली USB का पोर्ट एंड टू का सॉकेट वगैरह। क्लस्टर दोनों का जो पैटर्न आपको बिल्कुल सेम टू सेम मिलने वाले, बट कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे कम मिलेगी VXi में in comparison to ZXi plus. Steering wheel आपको मिलेगी यहाँ पे नो लेदर रैप्ड, आपको मिलेगी सिंपल यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील। हाँ, टिल्ट का फंक्शन दोनों गाड़ियों में मिल जाती है, यानी कि ZXi plus में भी आपको मिलेगी एंड VXi में आपको मिल जाती है। एंड क्रूज कंट्रोल का फीचर आपको ऑफर नहीं करी जाएगी भाई VXi में, right।
Traction control, traction control, idle start होगा स्विच, लाइट लेवलर, राइट। ये हो गया इसका की, दो यहाँ पे बटन के साथ लॉक अनलॉक यहाँ पे दी जा रही है, ये देखो फिजिकल की इसका।
बाकी ऑटोमेटिक हेडलैम्प आपको नहीं ऑफर करी जाएगी भाई इस वेरिएंट में, यानी कि VXi में।
सो, दोस्तों क्या आपको मिलेगी VXi में, क्या आपको मिलेगी ZXi plus में, मैंने आपको दिखा दिया भाई इंटर साइड यानी कि डैशबोर्ड में क्या कुछ आपको मिलेगा चेंज वगैरह, यानी कि 7 इंच की टच स्क्रीन यहाँ पे VXi में, वहाँ पे आपको मिलेगी 9 इंच की touch screen and cruise control आपको VXi में ऑफर नहीं करी जाती है, और ZXi plus में तो मिलेगी मिलेगी, ठीक है। बाकी चार्जिंग पोर्ट का भी यहाँ पे हल्का फुल्का डिफर मिलेगा, यानी कि ZXi plus में आपको मिलेगी वायरलेस चार्जिंग का भी फीचर, बट VXi में वो चीज़ आपको नहीं ऑफर करी जाएगी। अगर बाकी फीचर्स की बात करें तो कार कनेक्टेड टेक्नोलॉजी आपको मिलेगी ZXi plus में, VXi में नहीं है, ठीक है। और लेदर टाइप भी आपको मिलेगी ZXi plus में, इसका स्टीयरिंग व्हील VXi में वो चीज़ भी आपको नहीं मिलेगी। तो ये कुछ चीज़ें जो है आपको दिखाई देगी भाई इसके फ्रंट रो में ही, ठीक है। अगर रियर की बात करें तो ZXi plus में आपको रियर में मिल जाती है एसी के वेंट्स, वन आपको मिलेगी टाइप ए वाली पोर्ट, वन आपको मिलेगी सी टाइप की चार्जिंग पोर्ट। बट अगर लेते हैं VXi तो इसमें आपको कोई भी पोर्ट ऑफर नहीं करी जाती, ना ही आपको मिलेगी एसी के वेंट्स वगैरह, बस आपको एक छोटा सा स्पेस दी जा रही है VXi में, ठीक है। बाकी एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको मिलेगी भाई ZXi plus में, फ्रंट में रियर में, बट VXi में मिल जाती है फ्रंट में एडजस्टेबल, रियर में मिलेगी फिक्स वाली हेडरेस्ट।
ओके, तो ये हो गया भाई जो डिफरेंस फीचर्स के हिसाब से देखा जाए तो। बाकी बूट स्पेस तो आपको सेम ही मिलेगी भाई, 265 लीटर का बूट स्पेस, बट यहाँ पे और एक मिलेगा डिफरेंस, यानी कि इसके बूट में मिल जाती है भाई बूट लैंप ZXi plus में, वो VXi में नहीं मिलेगी, यानी कि बूट लैंप का फीचर, ठीक है। बाकी स्पेयर व्हील आपको मिलेगी 14 इंच की ही, ठीक है ना। तो बूट में थोड़ा सा यहाँ पे आपको मिलेगा जो है फीचर्स का जो डिफरेंस।
Then भाई 60-40 का फीचर आपको नहीं मिलेगी भाई VXI में, जबकि आपको ZXi plus में दी जा रही है 60-40 का फीचर।
Then अभी बारी आती है प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग में कितना किया है, प्राइसिंग इन द सेंस अगर, अगर आप देखोगे VXI तो VXI का जो एक्स रूम प्राइस आ जाता है सेवन लाख थर्टी थाउजेंड की अगर मैं मैनुअल की बात करूँ, जबकि अगर ZXi plus की बात करें मैनुअल की तो वो आपको आ जाएगी eight point nine nine lakh. तो यहाँ पे स्ट्रेट 1,70,000 का यहाँ पे डिफरेंस आपको देखने को मिलेगी इसके एक्स रूम प्राइसिंग में। एंड 1,70,000 आप देते हो तो आपको क्या क्या चीज़ आपको ऑफर करेगी ज़्यादा ZXi plus में, वो आपको होप सो पता चल गया होगा, ठीक है। तो 1,70,000 अगर देते हो एक्स्ट्रा आपको मिलेंगे यहाँ पे ZXi plus. Ex room pricing यहाँ पे बात चल रही है। और यही था भाई डिफरेंस, प्राइसिंग डिफरेंस एंड क्या क्या आपको मिलेगी फीचर डिफरेंस दोनों गाड़ियों के बीच में। और आपको क्या लगा इसके बारे में कमेंट करके बताएं। And VXi and ZXi आप कौन से वेरिएंट के पीछे जाना चाहते हो। और यही था भाई आज का video, this VXi versus the ZXi plus, the two variants यहाँ पे न्यू एपिक स्विफ्ट की गाड़ी जैसे देखो भाई red, sizzling red and white वाली। तो अगर वीडियो चले लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं में, धन्यवाद।